सिंगर हनी सिंग को धम की के मामले में लॉरेंस विश्णोई को दिल्ली लाने के तयारी की जारी गैंग्स्टर लॉरेंस को दिल्ली लाने के लिए स्पेशल तयारी की जारी है लॉरेंस को दिल्ली लाने के लिए एक स्पेशल टीम बनाए गई दरसल गायक और पर्फॉमर हनी सिंग को धम की देने के मामले में लॉरेंस विश्णोई से पूछताच होनी है फिलाल बटिंडा जेल से उसको लाय जाएगा दिल्ली बटिंडा जेल से बुलिट प्रूफ गाडियों में लॉरेंस विश्णोई को लाय जाएगा उसकी फेरी जारा सुनिये, इसमें स्पेशल टीम बनाए गई है, स्पेशल ट्रेंड टीम बनाए गई है, जो की कॉमबेट ट्रेंडिंग से लेकर के इन्फरमेशनल ट्रांस्पोर्टेशन तक हर चीज में पारंगत होगी, लाने के लिए लारेंस विश्णोई को बुलेट प जान में रखा जाएगा क्योंकि और सख्रसेखास बात ये, कि जब तक बटिंडा से दिल्ली का काफिला टायक पूरा पहुचेगा, जब तक ये पूरी डिस्टेंस टायक ही जाएगी, ये काफिला बीच में कहीं भी किसी भी वजह से रुकेगा ने, उसके पीछे की एक बंबिया गैंग, जान से मारने की धमकी दे चुका है, और लॉरेंस बिश्टोई के ओपर मौका पाते ही बंबिया गैंग हमला कर सकता है, ऐसे में बटिंडा से जब दिल्ली लाए जाएगा पूस्ताज के लिए लॉरेंस बिश्टोई को, तो संभावना जताई जा रही है कि हो सकता है कि बंबिया गैंग अपने उद्देशों को पूरा करने की कोशिश करे और हमला करने की कोशिश करे, ऐसे तमाम संभावनाओं को दर्किनार करने के लिए स्पेशल टीम गटित की गई और लॉरेंस बिश्टोई को एक बुलेट पूफ गाड़ी से लेकरके बट पूर्वी उत्तर पूर्वी भारत की किसी जेल में लॉरेंस बिश्टोई को भेजा जा सकता है, अभी तक बटिंडा जेल में बंद है, बटिंडा से हानी सिंग को धम की मामले में उसको दिल्ली लेकर के आए जा रहा है, जहां पर स्पेशली ट्रेंड ऑफिसर्स की टीम उ अभी तक बटिंडा से हानी सिंग मामले में लॉरेंस बिश्टोई को पूछताच करनी है, दिल्ली पूलिस की स्पेशल सेल को पूछताच करनी है, और इस बावत पाकाईदा प्रोडक्शन वारेंट भी दिल्ली पूलिस की तरब से ले लिया गया है, लेकिन चुकि सुरक् जेल में टिल्लू ताजपुरिया की हत्या हुई तब उसके बाद से ही लगातार उसके दुश्मन गैंग जो हैं, उसे अपना निशाना बनाना चाहते हैं, और इसी को लेकर तमाम सारे इंपुट्स जो हैं, वो जाच इजंसियों के पास है, जो की कही न कहीं शेयर किया गय और इसी वज़े से उसे दिल्ली लाने में खास एहतियात जो है, वो बरता जाएगा, जाहिर तोर पर एक तरफ जहां भटिंडा पुलिस का ये कहना है, अभी कि उनके पास उतनी फोर्स नहीं है, जिसके जरीए वो दिल्ली लारेंस बिश्नोई को छोड़ सके, वो ही दिल् पूस्ताच की जाएगी, क्योंकि निश्चित तोर पर जिस तरीके से लारेंस बिश्नोई गैंक की अगर बात किया जाए, तो गोल्डी बरार ने बाकाइदा खनी सिंग को धमकी दिया था, और उस पूरे मामले में लारेंस बिश्नोई से पूस्ताच करनी है, तो एक तरीक से कहा जा सकता है कि जाच को आगे बढ़ाने के सिलसले में उसे दिल्ली लाना है, लेकि अगरेंस बिश्नोई को किसी दूर दराज की जेल में दक्षिन भारत में या उत्तरपूर्वी भारत में कहीं भेज देना चाहिए, इस मामले की वज़क है, आप से जानूँगा, मैं सशेयर की पुलिस एक पाइलेट के तौर पर रास्ता खोला रखेगी, यानि रास्ते में कोई रुकावट नहीं होगी, बीच रास्ते में काफिले को रुखने के इजाज़त नहीं है, तो जो पाइलेट कार है, पाइलेट कार के पीछे दिल्ली पुलिस की स्वाट टीम रह सबसे आगे पाइलट कार उसके बाद एक स्पेशल टास्क पोर्स रहेगी उसके पीछे रहेगा लॉर्स बिश्णोई और उसके पीछे रहेगी दिल्ले पुलिस की स्वाट टी